तो नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल The Success में। तो दोस्तों आज है नौ मार्च हो गई, लेकिन ये न्यूज़ है आठ मार्च की। आठ मार्च के टॉप फाइव न्यूज़ मैं आपके सामने लेके आई हूँ। तो थोड़ा सा रेड पेन वाला शायद ज़्यादा वाइट हो गया ना, दिख नहीं रहा, तो ये मैं पढ़ के सुना दूंगी वैसे कि क्या है। उससे पहले दोस्तों अगर आप जो भी मैं वीडियोस लाती हूँ उनकी पीडीएफ अगर आप लोगों को चाहिए तो मेरा टेलीग्राम चैनल है The Success के नाम से। अगर डायरेक्ट आप लिंक पे जाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप लिंक पे जा सकते हो। उसके अलावा मेरा एक और चैनल है जो फैशन से रिलेटेड है, ऑनलाइन प्रोडक्ट्स के रिव्यू से रिलेटेड है। अगर आप उस पर जाना चाहते हो तो ट्रेंडिंग विद रजनी के नाम से वो चैनल है, जिसका भी जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है, उस लिंक से आप डायरेक्ट वहाँ पे जा सकते हैं। और जिस तरह से आपने इस चैनल को प्यार दिया है, उम्मीद है आप उस चैनल को भी उतना ही प्यार देंगे, ठीक है। तो मेरी नई शुरुआत है तो थोड़ी सी मदद की ज़रूरत भी है आप लोगों की, तो थोड़ा सा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब उधर भी करते रहिएगा। बाकी आज की न्यूज़ दोस्तों ये है top five news R S pre जो होने वाला है दो हज़ार बाईस में। उम्मीद है कि जून जुलाई तक हमारी प्री एग्ज़ाम लग जाएगी और ये जो पहले वाले लोग हैं तो उम्मीद है कि जून जुलाई में हमारी प्री की एग्ज़ाम लगने वाली है। तो उसके लिए तैयारी की हमें मई करंट के लिए बहुत ज़्यादा अलग से जोर नहीं देना पड़े। अभी अगर हम साथ साथ करंट लेके चलेंगे तो हमारा प्री का एक बहुत बड़ा पोर्शन कवर हो जाएगा। तो उसी के लिए फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कवच, ये क्या लिखा हुआ है, कवच क्या है, है ना। तो कवच दोस्तों इम्पोर्टेंट चीज़ है। न्यूज़पेपर में एक बहुत ही लंबा पैराग्राफ इससे रिलेटेड आया था और कुछ नई इनोवेशन भी है हमारी इंडियन रेलवे की, तो उसके लिए हम पढ़ लेते हैं। देखो, कवच दुनिया की सबसे सस्ती स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली है। तो अगर एक शब्द में एक लाइन में पूछा जाए तो क्या है, स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली। मतलब ट्रेनों को जो ट्रेनों पे जो एक्सीडेंट होते हैं उनको रोकने के लिए, उनको बचाने के लिए ऑटोमेटिक सुरक्षा प्रणाली है, है ना। जब निर्धारित दूरी के भीतर उसी लाइन पे दूसरी ट्रेन हो तो यह प्रणाली स्वचालित रूप से ट्रेन को रोक देगी। कई बार क्या होता है, मिसमैनेजमेंट की वजह से एक ही ट्रेन पे दो ट्रेनें चल पड़ती हैं और दोनों आमने सामने होती हैं। तो अगर कभी बाय the way ऐसी मिस्टेक हो जाए तो एक बहुत बड़ी दुर्घटना का रूप ले सकती है और कई बार ऐसा हुआ भी है। तो इसी दुर्घटना से बचने के लिए ये जो ये जो कवच सुरक्षा प्रणाली है ये ऑटोमेटिक ऐसा पता चल जाएगा सेंसर्स के द्वारा और यह एक ट्रेन को वहीं की वहीं रोक देगी, है ना, मतलब चलने नहीं देगी। तो यही है कवच सुरक्षा प्रणाली। आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत हाल ही में दो हज़ार किलोमीटर तक के रेल नेटवर्क को कवच के तहत लाने की योजना है। अभी दोस्तों जैसे कि आत्मनिर्भर भारत योजना लॉन्च की गई थी भारत सरकार के द्वारा, तो उसमें क्या था हमारा ज़्यादा से ज़्यादा जोर कि हम हर एक चीज़ें, हर एक टेक्नोलॉजी, खासकर अपन टेक्नोलॉजी के लिए ही विदेशों पर डिपेंड है, तो हर एक टेक्नोलॉजी को हम इंडिया में डेवलप करें। आज तक जो हम दूसरों से खरीदे खरीदते आए हैं उसे इंडिया में बनाएं और इसके लिए ही हमने 2000 किलोमीटर तक का लक्ष्य रखा है कि सबसे पहले 2000 किलोमीटर तक का रेल जो नेटवर्क है उसको कवच के भीतर लाएंगे और अब तक लगभग 1600-1700 आ भी चुका है इसके तहत। और कवच में दोस्तों उपयोग किसका होता है, तो कवच में उच्च आवृत्ति में रेडियो संचार तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है। अगर हमसे पूछ लिया जाए साइंस टेक में कि कवच, कवच में उपयोग किसका किया गया है, तो दोस्तों रेडियो तरंगे जो होती हैं वो भी हाई फ्रिक्वेंसी वाली, उनका उपयोग किया गया है। तो कवच के बारे में आपसे पूछा जाए कि कवच आखिर है क्या, तो स्वचालित सबसे सस्ती, दुनिया की सबसे सस्ती स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली है। जब निर्धारित दूरी के भीतर उसी लाइन पर दूसरी ट्रेन हो तो यह प्रणाली स्वचालित रूप से ही दूसरी ट्रेन को रोक देगी। अब 2000 किलोमीटर का लक्ष्य रखा गया था और अब तक 1600-1700 किलोमीटर इसमें की भी जा चुकी है, मतलब कवच सिस्टम लगाया भी जा चुका है और रेडियो संचार तकनीक पे आधारित है, हाई फ्रिक्वेंसी की तरंगों का इस्तेमाल करती है। दोस्तों सूर सागर का नाम आया था पेपर में, तो एक बार आपको याद है वो पेपर था शायद अ, अभी जो वुमन सुपरवाइजर तीन पेपर आए थे ना, उद्योग निरीक्षक, वुमन सुपरवाइजर, राजस्थान सरकार के तीन पेपर हुए थे, तो उनमें से ही एक पेपर में ये आया था क्वेश्चन कि इधर तो चार ये स, मतलब इनके नाम दे दिए थे तालाबों के और इधर मतलब जगहों के नाम दिए थे और इनको हमें मिलाना था। ज़्यादातर बच्चे उनमें दोस्तों कंफ्यूज हो गए थे क्योंकि अपने यहाँ पे नाम ही ऐसे हैं, सूर सागर, मतलब सबके सेम सेम से नाम थे, ठीक है। तो इसलिए अगर पेपर में आया है तो हम थोड़ा सा कवर भी कर लेते हैं क्योंकि अक्सर जो पेपर में वही न्यूज़ पूछी जाती है जो चर्चा में रहती है। तो दोस्तों सूर सागर का नाम आया था। सूर सागर कहाँ स्थित है? सूरसागर बीकानेर में स्थित है। और हाल ही में बीकानेर क्यों सुर्खियों में है? क्योंकि बीकानेर में ऊँट महोत्सव मनाया जा रहा है। तीन दिन के लिए ऊँट महोत्सव यहाँ पे मनाया जा रहा है और बहुत ही सुंदर ऊँट महोत्सव यहाँ पे मनाया जाता है। जो लोग लोकल बीकानेर के हैं वो जानते भी होंगे। तो हमारे लिए दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, एक तो सूरसागर कहाँ है, ऊँट महोत्सव कहाँ मनाया जाता है और कौन से महीने में मनाया जा रहा है, ये भी आप ध्यान रख सकते हो कि मार्च में मनाया जा रहा है, ठीक है। कुर्जा पक्षी से रिलेटेड जो हमारे राजस्थान की पहचान भी है और एक विशेषता भी है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था कि कुर्जा पक्षी, तो मतलब क्वेश्चन क्या आया था, एक खबर आई थी कुर्जा पक्षी के बारे में, तो हम पूछ लेते हैं क्योंकि हमसे अक्सर इंटरव्यू में कुर्जा पक्षी के बारे में पूछा जाता था कि कुर्जा को ही मतलब एक वो अपना राजस्थानी लोकगीत आता है ना, कुर्जा माने म्हारे भंवर से मिला दे और आज ऐसे कुछ करके आता है, तो उसमें कहा गया था कि अपने राजस्थानी गीतों में कुर्जा को ही क्यों संबोधित किया जाता है, किसी और पक्षी को क्यों नहीं, है ना। तो इसलिए कि कुर्जा जो पक्षी है वो हमें मतलब पता होना चाहिए, कुछ स्पेशल है हमारे राजस्थान के लिए। सबसे पहले तो हमारे राजस्थान में कुर्जा पक्षी कहाँ पाया जाता है, तो जोधपुर के खीचन गांव में, है ना। कहाँ पाया जाता है? जोधपुर के खीचन गांव में आने वाला प्रवासी पक्षी है।
मतलब यह हमारे देश का पक्षी नहीं है, यह दूसरे देश से हमारे देश में उड़कर आता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात यही है कि कहाँ आता है सबसे पहले तो जोधपुर के खीचन गांव में। और कैसा पक्षी है? प्रवासी पक्षी है। प्रवासी मतलब दूसरे देश से हमारे देश में उड़कर आता है और हर साल यह आते हैं। अब भाई दूसरे देश से आते हैं तो कौन से दूसरे देशों से आते हैं? ये मध्य एशिया से आते हैं, जैसे कि उत्तरी रूस, यूक्रेन, कजाकिस्तान, इन तीन जगहों से स्पेशल मध्य एशिया से यह उड़कर आते हैं। प्रतिवर्ष शीतकाल में भारत में प्रवास करते हैं। आता कब है? जब हमारी सर्दियां शुरू होती है ना, तब यह आता है। और कहाँ से आता है? उत्तरी रूस से, यूक्रेन से, कजाकिस्तान से, ठीक है। और हर वर्ष शीतकाल में अब की बार भी कम से कम भी चालीस से पचास हजार कुर्जा हमारे यहाँ पे राजस्थान में आए हुए हैं। और खबर में इसलिए था कि अभी जैसे मार्च चल रहा था तो मार्च के प्रथम सप्ताह में जैसे ही इंडिया में गर्मी बढ़ने लगती है, ये अपने वापस से प्रवास करने लगते हैं, वापस से मध्य एशिया की तरफ जाने लगते हैं। इतना ही सुंदर मतलब सुंदर चित्रण इनका किया गया था कि मतलब चालीस से पचास हजार कुर्जा प्रतिवर्ष मतलब आते हैं अपने राजस्थान में। जैसे ही उधर सर्दियां बढ़ने लगती है तो ये इधर प्रवास करते हैं और अपने यहाँ पे उनके मुकाबले थोड़ी कम सर्दियां होती है तो धूप वूप बढ़िया सेकते हैं। लेकिन जब ही मार्च में गर्मी बढ़ने लगती है तो ये वापस अपनी जगह पे जाने लगते हैं। लिखा गया था उसमें कि जाने से पहले ये लोग जाने की प्रैक्टिस करते हैं, मतलब कि ये मतलब जाने से पहले आकाश में बहुत बहुत ऊंचाई तक उड़ने लगते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस भी ज़रूरी होती है। कितने किलोमीटर जाके आते हैं, मतलब मध्य एशिया यहाँ से कितने किलोमीटर दूर है, तो उतने किलोमीटर जाते हैं तो पहले प्रैक्टिस करते हैं, तब लोगों को, लोकल लोगों को पता चल जाता है कि अब कुर्जा वापस जाने वाला है। और जैसे कि ये झुंडों में आते हैं वैसे ही ये झुंडों में वापस भी जाते हैं। हर हर मतलब साल उनकी यही प्रवास की प्रवृत्ति पाई जाती है, जो कि एक बहुत ही अद्भुत प्रवृत्ति होती है। और इसी कारण जो हमारे राजस्थानी गीतों में कुर्जा पक्षी को संबोधित किया गया है, क्योंकि इसमें मतलब हमारे गानों में यह बताया जाता है लोकगीतों में कि जो हमारे जो वो होते हैं, क्या बोलूँ मैं उनको, प्रेयसी का जो प्रेमी या फिर हम पति बोल सकते हैं, वो होता है, वो बाहर काम करने के लिए मतलब विदेश गया हुआ है। और विदेश में जाने के लिए पहले मोबाइल फ़ोन और ऐसे संपर्क तो थे नहीं ना, या तो कबूतर होता था या कोई पक्षी होता था, तो अपने यहाँ पे कुर्जा बाहर से आया करता था, तो कि मतलब कुर्जा जो बाहर से आता है वही जाके संदेश पहुंचाएगा, इसलिए कुर्जा को संबोधित करते हुए हमारे यहाँ पे कई सारे लोकगीत बनाए गए थे, ठीक है। दोस्तों एफ ए टी एफ फिर से चर्चा में है। वैसे अगर आप मेरी न्यूज़ को रेगुलर पढ़ते हो तो मैं एफ ए टी एफ आपको पहले भी कई बार पढ़ा चुकी हूँ, फिर से चर्चा में है तो फिर से देख लेते हैं। एफ ए टी एफ की दोस्तों, एफ ए टी एफ की सबसे पहले तो फुल फॉर्म देख लो, financial action task force, F A T F, financial action task force. तो दोस्तों एफ ए टी एफ की फुल फॉर्म आपने देख ली। एफ ए टी एफ का काम क्या है? एफ ए टी एफ एक विश्व स्तरीय संस्था है जिसका फुल फॉर्म है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। इसका काम है दोस्तों, पहले भी कई बार बताया है कि मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फंडिंग। पहले एक इसका काम एक ही हुआ करता था, वो था मनी लॉन्ड्रिंग, ठीक है।
मनी लॉन्ड्रिंग मतलब काले धन को व्हाइट धन बनाने के लिए जो कार्य किया जाता है उस पर अंकुश लगाना, है ना, कि दूसरे देशों में जाके हम लोग स्विस बैंकों में जमा करवा देते हैं, है ना, या फिर व्हाइट में कन्वर्ट करने के लिए जो भी अवैध प्रयास किए जाते हैं उनको रोकने के लिए यह संस्था बनाई गई थी। लेकिन जब से अमेरिका पे टेरर अटैक हुआ था उसके बाद से दोस्तों उन लोगों को समझ में आया कि टेरर कितना खतरनाक हो सकता है। इतने दिन इंडिया बोलता था पर इन लोगों के समझ में नहीं आता था, इसलिए उसके बाद से टेरर फंडिंग पर, मतलब जो लोग आतंकवादियों को वित्त पोषित करते हैं, पैसे देते हैं, इनडायरेक्टली अपने देश में पालते हैं, उन पर रोक लगाने के लिए भी यह संस्था कार्य करने लगी। तो फिलहाल में इसके दो उद्देश्य हैं, एक तो मनी लॉन्ड्रिंग और एक है टेरर फंडिंग, है ना, टेरर फंडिंग को रोकने के लिए। ठीक है, ये तो बात हो गई। अब ये जो एफ ए टी एफ है ये प्रतिवर्ष अपनी सूची जारी करता है कि भाई इसकी कौन ग्रे लिस्ट में है, कौन ब्लैक लिस्ट में है और कौन साधारण लिस्ट में है। तो दोस्तों जो ब्लैक लिस्ट में आ जाते हैं उनकी तो और भी ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है, लेकिन जो ग्रे लिस्ट में आते हैं उन पे भी कई तरह की बाउंडेशन लगाई लगाई जाती है बड़ी बड़ी संस्थाओं द्वारा। उनको फिर वित्त पोषण नहीं हो पाता, मतलब पैसे नहीं मिल पाते, क्योंकि ग्रे लिस्ट वालों पे इल्ज़ाम होता है कि कहीं ना कहीं ये आतंकवादियों को पोषण तो नहीं दे रहे हैं, लेकिन इनके देश में आतंकवादियों को पोषण देने के लिए जो संस्था या जो लोग काम कर रहे हैं ये लोग उनको रोक भी नहीं पा रहे हैं। तो ऐसे ही ग्रे लिस्ट की सूची में पाकिस्तान ऑलरेडी दो तीन सालों से चला आ रहा है और इस बार फिर से पाकिस्तान को जो एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट की सूची में रखा गया है। पाकिस्तान हमेशा कहता है कि हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम ग्रे लिस्ट से बाहर आए, लेकिन अभी तक तीन साल या चार साल हो गए पाकिस्तान बाहर नहीं आ पा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान पे इल्ज़ाम है कि अपने देश के जो आतंकवादी हैं उनको जो पैसे दिए जाते हैं उनको रोकने का कार्य पाकिस्तान के द्वारा नहीं किया जा रहा है, मतलब कोई स्ट्रॉन्ग एक्शन पाकिस्तान नहीं ले पा रहा है। इसके साथ ही यू ए ई संयुक्त अरब अमीरात को भी एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया है। उसके ऊपर भी कई दो तीन आतंकवादी संगठन को पैसा देने का इल्ज़ाम लगाया गया है। पाकिस्तान ने बोला है दोस्तों इसकी F A F A T F की जो ग्रे लिस्ट होती है उसमें कुल चौंतीस ग्रे लिस्ट नहीं, एफ ए टी एफ की लिस्ट में कुल चौंतीस पॉइंट होते हैं। उन चौंतीस पॉइंट्स को अगर पूरा कर देता था पाकिस्तान तो उसे ग्रे लिस्ट से हटा देते, लेकिन अभी भी बत्तीस पॉइंट के लगभग तो पाकिस्तान ने फिर भी काम किया है। दो पॉइंट ऐसे हैं जो छूटे हुए हैं और इसमें यह बोला भी गया है कि अभी भी पाकिस्तान ने पूरी तरह से कार्य नहीं किया है। तो जब तक सुधरेगा नहीं, जब तक एफ ए टी एफ वाले छोड़ेंगे नहीं। और हमारे लिए भी अच्छी बात है कि थोड़ी बहुत तो बंदिश होनी चाहिए ताकि देश में आतंकवादी घटनाओं से निजात पाया जा सके। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको दिख नहीं रहा होगा, इसमें लिखा गया है भारत का रक्षा बजट कितना है। अब ये क्वेश्चन मैंने आपको इसलिए दिया है, आपको डायरेक्टली कोई नहीं पूछेगा भारत का रक्षा बजट कितना है, लेकिन थोड़ा सा हमें फैक्चुअल चीज़ों के लिए, मतलब कि हम अगर फैक्चुअल चीज़ें याद करना चाहें, मेंस में ऐड करना चाहें, तो थोड़ी सी चीज़ें हमें याद होनी चाहिए कि <clears throat> अभी हाल ही में एक न्यूज़ आई है कि चाइना ने अपना रक्षा बजट बढ़ाया है। कितना बढ़ाया? सात पॉइंट एक परसेंट बढ़ा दिया है। पिछला जो बजट था मान लो उनका नब्बे था, तो नब्बे से बढ़ाकर सत्तानवे पॉइंट एक कर दिया है। एकदम से इतना रक्षा बजट बढ़ा दिया है और अब उनका रक्षा बजट दो सौ अरब डॉलर है। कितना है? दो सौ उनतीस अरब डॉलर। और अगर भारत के रक्षा बजट को देखें, इससे ही हमारे रक्षा बजट की कंपैरिजन की गई थी। भारत का रक्षा बजट इसके मुकाबले बहुत कम है और वो है सत्तर अरब डॉलर, मात्र सत्तर अरब डॉलर है। और इधर चाइना का देखो आप दो सौ उनतीस अरब डॉलर। तो हम चाइना से रक्षा बजट के मामले में बहुत पीछे हैं। तो दोस्तों <clears throat> अगर चाइना की बात करें तो अमेरिका के पश्चात चाइना फिलहाल वर्तमान में विश्व में दूसरा सबसे बड़ा रक्षा बजट रखता है। सबसे ज़्यादा पैसे तो अमेरिका खर्च करता है अपनी आर्मी पे, और दूसरे सबसे ज़्यादा पैसे कौन खर्च कर रहा है? चाइना खर्च कर रहा है। ठीक है, तो ये हमारे लिए एक फैक्चुअल डाटा हो सकती है, सोचने की बात भी हो सकती है कि चाइना जहाँ इतना आगे निकल रहा है आर्मी में पैसा खर्च करने में। खैर हम डेवलपमेंट पे ध्यान दे रहे हैं, सेनाओं पे इतना ध्यान नहीं दे रहे। बस चिंता की बात ये है कि चाइना हमारा एक पड़ोसी देश है और वो भी एक आक्रामक पड़ोसी देश है, तो उससे सुरक्षित लेने के लिए रहने के लिए हमें हमारी आर्मी पे और ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत है और हमारी सरकार इसके लिए बेहतरीन प्रयास कर भी रही है। तो ये थे दोस्तों आज के टॉप फाइव क्वेश्चन। उम्मीद है आपको कहीं ना कहीं मदद करेंगे। प्री में भी वैसे मेरे ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं, मैं एक शब्द में बता ही नहीं सकती, चाहे मैं कितनी भी कोशिश कर लूँ कि एक एक लाइन में उत्तर दूंगी, बट मेरे को ऐसे है कि ठीक है जो पढ़ा रहे हैं वो थोड़ा तो समझा के पढ़ाएँ। तो I hope आपको भी अच्छे लग रहे होंगे वीडियो। अगर अच्छे लग रहे हो तो आप चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें, थोड़ी बहुत कमेंट भी करते रहें अगर आपको सुधार की ज़रूरत है तो। बाकी वीडियो देखने के लिए thank you so much.